नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Akash ETP में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हमारी स्टोरी का टाइटल है The Devoed Mothers. Devoed यानी समर्पित, मदर्स यानी माँ, समर्पित माँ। चलो स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। It was a serene lake. Serene यानी शांत, लेक यानी झील। वह एक शांत झील थी। There were many fowls living in the banks and the trees surrounding the lake. Many यानी कई, फाउल्स यानी होता है पक्षी भी होता है, मुर्गी भी होता है। लिविंग यानी रहना, बैंक्स यानी किनारा, जो किनारा होता है ना नदी उदी का, ये जैसे झील का किनारा, यहाँ ये किनारे, इसे बोलते हैं बैंक्स। ट्रीज यानी पेड़, सराउंडिंग यानी चारों ओर, लेक यानी झील। झील और पेड़ पर कई पक्षी रहते थे। A family of ducks was also living there. Ducks यानी बतख, और बतखों का एक परिवार रहता था। The mother lake was guiding her chicks to learn swimming and searching food. Guiding यानी मार्गदर्शन या मार्गदर्शन कुछ सिखाना। चिक्स यानी बच्चे, जो उनके बच्चे हैं ना, किनके, बतखों के बच्चे। लर्न यानी सिखाना, स्विमिंग यानी तैरना, सर्चिंग यानी खोजना, फूड यानी भोजन। माँ अपने बच्चों को झील में तैरने के लिए मार्गदर्शन करती और भोजन भी खोजती। Life was very happy for the family. Family यानी परिवार, हैप्पी यानी खुश, और उनका परिवार बहुत खुशहाल था। The duck and her chicks were swimming all over the lake and roaming around the banks. Roaming यानी घूमना, अराउंड यानी चारों ओर, बैंक्स यानी किनारा, स्विमिंग यानी तैरना। बतख और उनके बच्चे झील में तैरते और घूमते। They were enjoying life to the full extent. Extent का मतलब होता है क्षेत्र, और वह पूरे क्षेत्र में मजा लेते। वन डे, एक दिन, the duck saw a cunning fox hunting in the area. One day यानी एक दिन, डक यानी बतख, सो मीन्स देखना, कनिंग यानी चालाक, फोक्स यानी लोमड़ी, हंटिंग यानी शिकार करते हुए, एरिया यानी क्षेत्र। एक बार बतख ने इलाके में एक चालाक लोमड़ी को शिकार करते हुए देखा। The duck immediately came, immediately यानी तुरंत, कैम मीन्स गया, और बतख तुरंत गया। And warned the chicks, warned यानी चेतावनी देना, चिक यानी उनके बच्चों को, और उनके बच्चों को चेतावनी दी। लुक माय चिल्ड्रन, मेरी तरफ देखो बच्चों। There is a fox in the area, fox यानी लोमड़ी, एरिया यानी इलाका या क्षेत्र, इस क्षेत्र या इलाके में एक लोमड़ी है। Be careful when you come out of the lake, come out यानी आना, केयरफुल यानी सावधानी से, जब तुम झील के बाहर आओ तो सावधानी से रहो। ही माइट हार्म you, harm यानी नुकसान, वह तुम्हें नुकसान पहुंचा सकती है। यस मदर्स, हाँ माँ। The chicks replied in unison, unison का मतलब होता है एक ताल में या एक स्वर में, उसने एक स्वर में ऐसा कहा, हाँ माँ। The duck always kept an eye on her chicks to safeguard them from the danger fox. Danger यानी खतरनाक, सेफगार्ड यानी सुरक्षित या सुरक्षा, आईज यानी आंख, और खतर और, और खतरनाक लोमड़ी से बचने के लिए बतख की आंखें उनके बच्चों पर रहती। ये रहे, ये बतख रहा, ये उनके दो बच्चे रहे। अगर स्टोरी थोड़ी भी पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। द नेक्स्ट डे, नेक्स्ट यानी अगला, डे यानी दिन, अगला दिन। When the duck went out the saw the fox hiding very near to her chicks. When यानी तब, डक यानी बतख, वेंट यानी गया, सो मीन्स देखना, फोक्स यानी लोमड़ी, हाइडिंग यानी छिपना, नियर यानी पास में, चिक्स यानी बतख के बच्चे। जब अगले दिन बतख बाहर गया तो उसने देखा कि लोमड़ी छिप रही है उनके बच्चों के पास ही। शी वॉज अलार्म्ड, अलार्म्ड का मतलब तो घबराना, और वह घबराई थी। She shouted in a loud voice, shouted यानी चिल्लाना, लाउड यानी जोर से, वॉइस यानी आवाज, और वह जोर से चिल्लाई। Run to the water children, run run यानी भागना, टू द वाटर यानी पानी की ओर, पानी की ओर भागो बच्चों। The fox is hiding near you, लोमड़ी तुम्हारे पास छिपी है। And run towards the fox, टूवर्ड यानी की ओर, लोमड़ी की ओर भागो। The fox noted the duck coming in this direction. Direction यानी दिशा। हाँ, लोमड़ी ने देखा कि बतख उनकी ओर, उनकी दिशा में जा रहा है। And was very happy that he was going to get a nice meal. Meal यानी खाना। और लोमड़ी बहुत खुश थी और वह बहुत खुश थी कि उसे एक अच्छा चीज़ मिलेगी खाना। He waited for the duck to come closer. Closer in pass, waited in इंतजार करना, डक इन बतख, और उसने बतख का पास आने का इंतजार किया। The duck came half away, half away यानी आधे रास्ते में। जब बतख आधे रास्ते में पहुँचा, turn, turn around to see her chicks flutter safely into the water, और उसने देखा कि पानी में बच्चे सुरक्षित बह रहे हैं। She acted as if she was wounded. Wounded यानी घायल, एक्टेड यानी अभिनय किया या व्यवहार किया, और उसने ऐसा व्यवहार किया कि जैसे कि मानो वह घायल है। She started to limp away, limp यानी लंगड़ाना, और उसने लंगड़ाते हुए चल दिया। The fox thought it was the ripe time. Ripe time का मतलब होता है सही समय, और राइट टाइम का मतलब भी होता है सही समय। To attack the duck, thought mean सोचना, राइट टाइम यानी सही समय, और लोमड़ी ने सोचा कि यही सही समय है बतख पर हमला करने के लिए। He leapt at the duck, leapt in झपटा, और वह बतख पर झपटा। The duck waited till the last moment, till यानी तक, वेटेड यानी इंतजार किया, बतख ने आखिरी क्षण तक इंतजार किया। Gaining all her strength, strength यानी ताकत, गेनिंग यानी प्राप्त करना। She flapped her wings and flew away just as the fox was about to grip her. Grip यानी पकड़ना, फ्लैप्ड यानी फड़फड़ाना, विंग्स यानी पंख। बतख ने अपनी पूरी ताकत से पंख फड़फड़ाए और जैसे ही लोमड़ी ने उन्हें पकड़ने की कोशिश की और वह उड़ गए। Now the duck and her chicks were safely swimming in the water.
While the fox had to search for food elsewhere. Now यानी अब, सेफली यानी सुरक्षित, स्विमिंग यानी तैरना, वाटर यानी पानी, और अब बतख और उनके बच्चे सुरक्षित पानी में तैर रहे हैं। While the fox had searching for food and elsewhere, elsewhere यानी कहीं, जबकि लोमड़ी को कहीं और भोजन की तलाश करनी थी। चलो इसका मोरल देखते हैं। Mother's love has to equal, equal in बराबरी, माँ के प्यार की कोई बराबरी नहीं है। हाँ ये तो सही बात है भाई, माँ की बराबरी कोई नहीं कर सकता। कैसी लगी वीडियो? अगर थोड़ी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.